नहीं।
कौन होला?
खाई या खा के बताई ना होला कि जिसने ये खाना बनाया उसके हाथ चूम लेता। ले। <laughs> हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? मैं मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Gaon ki Shanti में। और आज की वीडियो है बहुत ही ज़्यादा ख़ास, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और पूरी कोशिश पूरी मेहनत रहेगी कि आप सबको कुछ अच्छी चीज़ें सिखाई जाए, आप सबके साथ कुछ अच्छी चीज़ें सीखी जाए। हेलो, बादल गरजता। हेलो, कैसे हो आप सब? मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel Gaon ki Shanti में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और कल की वीडियो के लिए माफ़ी चाहूँगी, बीच में शुरू में ही वीडियो म्यूट हो गई थी मेरे से गलती से। रीज़न मैं बता रही हूँ, मैंने म्यूज़िक लगाया था तो वहाँ पे कॉपीराइट क्लेम आ गया था, तो मैंने क्या किया कि उसको जाके म्यूट कर दिया, तो साथ में उस वीडियो की वॉइस भी वहाँ पे म्यूट हो गई। यहाँ पे कुछ लगा है। तो एक नए दिन एक नए ब्लॉग की शुरुआत। उस वीडियो में मैं पता नहीं बोल रही थी शायद कि बाइक के बारे में, कि किसी ने मेरे को पूछा कि आपकी बाइक नोएडा की है, आ, इस पे जो नंबर प्लेट दिखता है। तो हाँ, जब मेरे Husband जॉब करते थे ना 2012-13 की, आ, तब इन्होंने दिल्ली एनसीआर में चलता है ना नोएडा का ऐसे कुछ करके, तो तब उन्होंने लिया था। ये सारी बातें मैं उस वीडियो में बता रही थी। और अभी सांसें चढ़ी हुई हैं। मौसम देखिए, ये देखिए, ये पीछे देखिए मेरे क्या कर रहे हैं, मटर तोड़ रहे हैं घुगनी खाने के बनवाने के लिए, ताकि चटपटा चटपटा खाए। और बादल एकदम गरज रहे हैं, तड़क रहे हैं, ऐसा लग रहा है जैसे बारिश आएगी। मैंने इतने सारे आज कपड़े ऊपर से धो दिए हैं। अब मैं चलती हूँ किचन में, क्योंकि मैंने किसी को नाश्ता नहीं दिया है अभी तक, डांट पड़ जाएगी मेरे को। आवा नहीं, आलू के पराठे बनाने वाली हूँ, सारी तैयारी पूरी चीज़ करके आई हूँ, बस फटाक से सेकने हैं मेरे को। यहाँ पे मैंने गर्म पानी में नींबू निचोड़ दिया है, इसमें मैं भी सोयाबीन भिगो दूंगी। ऐसे करने से सोयाबीन का जो कड़वापन थोड़ा बहुत भी होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। अच्छा, हाउसवाइफ घर पे स्टाइलिंग इस कैसे दिखे, ये वाली वीडियो ना लाइव हो चुकी है मेरे सेकंड चैनल शांति की लाइफस्टाइल पे, तो इसका लिंक मैं पिन कर दूंगी और डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, तो आप वहां से उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा। और आज बनने वाले हैं हमारे किचन में बहुत ही टेस्टी टेस्टी से नान खटाई, और इसकी रेसिपी का इंतज़ार आप सबको था, तो ज़रूर देखिएगा वीडियो। और क्या ख़ास है, क्या चीज़ें इस वीडियो में, वो भी मैं शेयर करूँगी। इसके बाद मैंने इसमें सारी सब्जियां जैसे नॉर्मल बनती है मैंने बना दी है। आलू और सोयाबीन की सब्ज़ी मैं इनको दे दूँगी खाना खाने को। और आज मैंने सारी बेडशीट वगैरह धोई है ना, तो फिर यहाँ पे मैं बिछा दूँगी। और ये काम तो सभी लोग अपने घर में करते ही होंगे। फिर मेरा भी पूरा सुबह से शाम तक।
अब जाके मैं फ्री हुई हूँ खाना बना के, सबको खिला के, पौधों को पानी पिला के, चिड़ियों को पानी रख के, खुद पानी पी के। और हमारे गांव में हो रहा है यज्ञ, शिवरात्रि तक होता है। शिवरात्रि से आठ दिन या दस दिन पहले ऐसे शुरू होता है। तो ये जाएंगे खाना खाकर वहीं पे। और पैसा बचाना तो सबको ही अच्छा लगता है ना, कि थोड़ी सी बचत हो जाए और कुछ अच्छा चीज़ और टेस्टी चीज़ घर में खाने को मिले तो कुछ ना कुछ बनता ही रहता सबके यहाँ। तो आज मैं बनाऊंगी नान खटाई। और नान खटाई सुन के मुंह में पानी आ गया होगा, लेकिन हाँ मैं बनाऊंगी। और घर पे कैसे बना सकते हैं, आपके पास ओवन नहीं है तो कढ़ाई में कैसे बना सकते हैं, ये बहुत बड़ा चैलेंज होता है, मेरे लिए भी था। मैंने मैं नान खटाई फर्स्ट टाइम बनाने जा रही हूँ, देखते हैं कैसा बनता है और इनको खिलाऊंगी भी जब ये वहाँ से आ जाएंगे। लेकिन उससे पहले भी मुझे बहुत सारे काम हैं जिनको मैं ख़त्म करूंगी। और पक्का वीडियो देखिएगा, नान खटाई आप घर में बना के खिलाएंगे, कितनी सारी तारीफ़ें मिलेगी आपको, सोचिए। बहुत महंगे मिलते हैं लेकिन लगते बहुत टेस्टी हैं। आप दिवा दिवाली देख लीजिए, दिमाग का दिवाला निकला पड़ा है, होली आ रही है, दिवाली की याद आ रही है, होली में बना सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए उसकी भी तैयारी शुरू करते हैं। अभी आज आराम नहीं, मैंने बेडशीट बिछाई, मन तो कर रहा है इधर ही दो चार घंटे तक लेटे रह जाएं, लेकिन चैन नहीं। जो सोवत है जो सोवत है वो खोवत है। मेरे आजी ना बहुत सारे भजन गाती हैं इस टाइप की, जैसे जैसे सुबह ही उठ जाती हैं चार बजे, चार बजे, अब तो पता नहीं, अब तो पाँच बजे उठती हैं। और मेरे पापा के लिए पूछ रहे थे आप लोग कहाँ हैं, तो वो गांव में ही है, वो नहीं गए हैं अभी, कोरबा नहीं गए हैं, क्योंकि दादी के पास चाहिए कोई ना कोई, तो वो पापा वहीं पे हैं। मैं मिलने भी जाऊंगी पापा से, देखती हूँ या पापा आएंगे मेरे से मिलने के लिए, बीच में भी आए भी थे। और आज मौसम ऐसा हो रहा है ना कि नान खटाई की जगह पे और लाइट नहीं ऊपर से, कैसे कैसे मैनेज करूँगी मैं ही जानती हूँ। चलिए आराम हुआ बहुत, करते हैं अब काम।
तो चलिए आज की स्पेशल रेसिपी शेयर करती हूँ आप सबके साथ। और यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिया है घी। यहाँ पे जो घी लेना है ना आपको, वो एकदम पिघला हुआ भी नहीं चाहिए, एकदम रूम टेम्परेचर पे चाहिए इस तरीके से। इसके बाद मैंने यहाँ पे ली है आधी कटोरी, एक कटोरी मैंने घी ली थी बड़ी छोटी कटोरी से, बड़ी कटोरी से मैंने आधा कटोरी लिया है चीनी। और चीनी और घी को हमें बहुत ही अच्छे तरीके से, कम से कम मैं बोलूँ ना तो दस से बारह क्या पंद्रह मिनट लग जाएंगे इसको फेंटने में। इसको फेंटना है। मैं एक हाथ में, अभी मैंने फ़ोन ट्राईपोड में नहीं लगाया था, ऐसे हाथ से लिया था तो आपको घूमता हुआ अभी देखिए। इसको ऐसे फेंटना है ना, इतना फेंटना है कि ये चीज़ ना एकदम झाग की तरह हो जाएगी। ये इतना ज़्यादा आपको लगेगा ही नहीं कि ये घी और चीनी है। जब ये अच्छे से हम फेंट लेंगे तो इसमें डालेंगे हम
एक कटोरी भर के मैदा, जिससे मैंने आधी कटोरी चीनी ली थी ना, उसी से, और एक चम्मच यहाँ पे, माफ़ करिएगा, दो चम्मच मैंने लिया है यहाँ पे बेसन, और आप एक चम्मच यहाँ पे सूजी भी ज़रूर मिलाएंगे। इसमें मैंने आधा चम्मच मिलाया है बेकिंग पाउडर नहीं, आ, बेकिंग जो सोडा होता है ना वो, और इसको हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे। इसके बाद ये कुछ इस तरीके का डो बन जाएगा। और इस बात का ख़ास ख्याल रखें, इसमें पानी या फिर दूध का प्रयोग नहीं करना है। और बाकी कुछ आपको नहीं समझ में आएगा तो आप कमेंट में पूछिएगा, मैं रिप्लाई कर दूंगी आप सबको। इसके बाद मैंने यहाँ पे आ, था एक प्लेट के ऊपर ये पेपर बिछाया है, इसकी वीडियो आज ही सुबह गई है मेरे चैनल पे। और मैंने कटोरी कढ़ाई रखी है, कढ़ाई पे कटोरी और उसके ऊपर ये प्लेट। कढ़ाई मैंने पंद्रह मिनट पहले ही गैस जला के अच्छे से गरम कर दी है और इसको हम ढक देंगे पकने के लिए। जैसे हम इसको ढक के पका मतलब बेक करने लगेंगे, आप ये देखिए कि आपको यकीन नहीं होगा कि नान खटाई बन गई है। जी हाँ, मुझे भी नहीं हो रहा था। यहाँ पे मैं एक एक उठा के और आपको दिखा रही हूँ नीचे से कितनी अच्छी बेक हुई है। अच्छा, बेकिंग के ले जी नान खटाई ले
रुको।
का रुको हो, अपने बनवाई ना फिर नाटक करे लगी ना।
ले लो कोनो लो।
हम बड़का ले न चल है ले ले तनी।
ले लो ले लो। कौन लो?
खाई या खा के बताई, अगर दुकान फेल ना हो जी तो फिर बात का।
मम्मा बहुत टेस्टी है।
क्या है?
टेस्टी है।
परफेक्ट बा। हाँ नहीं देसी घी कह, इहो नहीं कि दुकान पर तीन पाँच। आप क्या कहते नहीं ना होला कि जिसने ये खाना बनाया उसके हाथ चूम लेता। ले <laughs> आप हंस देनी का मतलब हम मान लेनी। पानी दी ना। अब तक तो सब कुछ सही चल रहा था और आज मैंने एक 500 की नोट ना अपने Husband के पैकेट में उसको खींच के फाड़ दिया है, मतलब वो चलने लायक बिल्कुल नहीं है, वो, वो फेंकना पड़ा। तो 500 रुपये का आज बड़ा नुकसान हुआ है मेरी लापरवाही की वजह से। और इसमें के एक वाले जेब में ये सत्तर पचहत्तर मतलब अस्सी रुपये के करीब में थे जो मैंने यहाँ सूखने को डाले हैं। बट उस नोट की तो मैं क्या बोलूँ, मैंने ब्रश लगा दी है और वो नोट फट गई और मुझे डांट बहुत ज़्यादा पड़ी क्योंकि लापरवाही मेरी ही थी। तो मैं क्या करती, मैंने जानबूझ के नहीं किया, गलती से मैंने कपड़े धोए और जेबें मैंने चेक नहीं की, मैंने ऐसे ही मतलब किया और कर दिया।
बट कोई नहीं, गलती थी तो गलती माननी तो पड़ती ही है। मैंने बोला कि चलो अब गलती हो गई है, क्योंकि पाँच सौ रुपये बहुत मायने रखते हैं हमारे लिए, तो बहुत रखते हैं, पाँच रुपये भी मायने रखते हैं, बात पाँच सौ की नहीं थी। तो आप लोग ज़रूर चेक करती होंगी, लेकिन अगर भूल जाती हैं तो कर लीजिएगा, मेरी तरफ वाली डांट आपको ना पड़े। और यहाँ पे मैं कैंची और इंची टेप सारी चीज़ें लेके बैठी हूँ और वो मेरी लेके आ रही है फॉल और अस्तर, मैंने उससे मंगवाए, यहीं पे मिल भी जाती है। और पता नहीं किस बात से गुस्से में थी तो आ, कुछ मतलब कुछ था, कुछ बातें कर रहे थे हम लोग, मुझे याद नहीं आ रहा है। और इस साड़ी में एक्स्ट्रा कपड़ा दिया गया था तो उसी को हम लोग देख के बातें कर रहे थे। और यहाँ पे मैं जाऊंगी अपने ब्लाउज़ की कटिंग।
गई है शाम और मेरी हालत हो गई है ख़राब। नान खटाई को बेक करते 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 मतलब 45 मिनट लग रहा था। मैंने देखी थी, वीडियो देखी थी, क्योंकि ये सब चीज़ें तो हम पूड़ी सब्जी थोड़ी ना है कि हमने बचपन से बनाई है, रोटी सब्जी थोड़ी ना है, ये नान खटाई है। तो इसके लिए तो मैंने वीडियो देखी थी, काफ़ी टाइम पहले ही देखी थी, आ, जो जिनके कुकिंग के चैनल है वहाँ से। और अभी मैं ये वाली साड़ी लेके बैठी, इसमें मुझे लगाना है फॉल, और कैंची और इंची टेप दोनों लेके बैठी हूँ, जिसमें करनी है मुझे ब्लाउज़ की कटिंग। तो फॉल जब तक सूखेंगे तब तक मैं ब्लाउज़ की कटिंग करके और उसको स्टिच भी कर लूँगी, क्योंकि अभी आपको सबको पता ही है, मैंने बताया भी था एक दिन कि मैंने ब्रेक ले लिया है बहुत आ, सारे जगहों से, क्योंकि आ, मेरे हेल्थ इशू बहुत ज़्यादा अभी थोड़े चल रहे हैं। मैं अपडेट करूँगी आप सबको, तो ज़्यादा मैंने वो लोड नहीं ले रही, थोड़ा बहुत और रामायण हो रहा है तो आवाज़ आ रही होगी आपको। ये लगता है कि नान खटाई खा के बोल रहे हैं, सुना ही आपने कि बहुत टेस्टी बा, बाजार वालन से ढेर बढ़िया बा। तो इस ब्लॉग को यहाँ पे करूँगी ख़त्म, क्योंकि धीरे धीरे अब शाम भी होने वाली है। आज मैंने ना ये देखिए, ये देखिए कुर्सियाँ दिख रही हैं, सारी कुर्सियाँ रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के धोई हूँ। और मास्टर साहब के आने का टाइम हो गया है। और टेबल, और मैं जहाँ पढ़ती है ना वो टेबल ऐसे बाहर ही छूट जाता है कभी कभार, वरना मैं शाम को गलियारा में रख देती हूँ। उस पर इतनी धूल जम गई थी, पूरा रगड़ रगड़ के साफ किया। अब उसकी साइकिल जाएगी आज बनने को, तो ये आते हैं तो मैं भेजूंगी इनको साइकिल देखिए कि जाइए बनवा के ले आइए। कभी कभी ना बहुत ज़्यादा मुझे गुस्सा आता है इस लड़की पे। इस साइकिल तो इसको आ, हमने दिलवा दिया, लेकिन वो कबाड़ा से भी कबाड़ा करके रख दिया। एक दिन भी मतलब दो चार दिन उस लड़की ने चलाया है, दो साल से ऐसी पड़ी है और उसमें मैंने चार हज़ार रुपये फंसा के रखे हैं। तो अभी मुझे आ गया है गुस्सा, मैंने बोला मैं उठा के किसी को दे दूँगी जो साइकिल चलाएगा। वैसे मैं एक बात बताऊँ आपको राज की, मुझे साइकिल चलाने नहीं आती है।
और इसके पीछे भी एक छोटा सा किस्सा, अब किस्सा सुनाने लगूंगी ना तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हमारी ना जो छोटी वाली बुआ हैं, तो मेरे फूफा जी आर्मी में हैं, चलिए बता देती हूँ फटाक फटाक से। तो जब वो रिटायरमेंट रिटायर आए ना तो दीदी भैया लोगों के ना चार साइकिल थे, चार या तीन ऐसे कुछ थे। तो उनमें से ना एक हमारी बुआ ने हमको दे दिया। तो जब हमारे यहाँ साइकिल आई तो मेरी जो बीच वाली सिस्टर है, जो आप लोगों को बहुत पसंद आती है, जिसके यहाँ पे तिल है, तो उसने क्या बोला कि मैं सीखूंगी पहले। और मेरे को तो खाना बनाने से फुर्सत ही नहीं मिलती थी मायके में, सुबह शाम खाना बनाना होता था तो टाइम नहीं मिल पाता था। तो वो तो साइकिल सीख गई, और जब वो सीख गई ना तो बोलती कि तू पीछे बैठ, मैं तेरे को खींच के लेके जाऊंगी स्कूल। तो अब मेरे मुझे पीछे बैठना गंवारा नहीं होता था, क्योंकि अब बड़, अब बड़की देखो साइकिल पीछे बैठल भी है, छुटकी चलावती है, बेइज्जती हो जाती है अब मेरी। तो मैंने क्या किया कि मैंने साइकिल सीखी ही नहीं, मतलब कोशिश करी बट मुझे आई नहीं और मुझे पास टाइम नहीं था। तो वो साइकिल वो हमारे पास बहुत टाइम तक थी, और वो साइकिल अभी भी शायद है, I think वो साइकिल है। उसके पीछे बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं, तो साइकिल से याद आ गया। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगी। और मैं अपनी बुआ से ना, दोनों, एक बुआ से तो आप मेरे मिल, मिल चुके हैं, एक बुआ से नहीं मिले हैं। जब मैं जाऊंगी उनके पास तो आपको ज़रूर मिलाऊंगी। आ, मेरी जो तीसरी वाली सिस्टर है वो वहीं पे रहती थी बचपन में। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं मेरी लाइफ के बारे में जो आप लोग अभी नहीं जानते हैं, और मैं शेयर करने में जब भी मैं कंफर्टेबल रहूँगी तो ही चीज़ें शेयर कर पाऊँगी। अब दो साल भी हो गए यूट्यूब पे, धीरे धीरे हो जाएंगे, होने वाले हैं। तो एक होता है ना, एक स्ट्रॉन्ग जैसा इंसान बन जाता है जो शुरुआत के दिन होते हैं, और ऐसे आप जब यूट्यूब पे लगातार काम करते रहो। तो मैंने कर ली बहुत सारी बातें, और ये देखिए मेरी साड़ी रह जाएगी इधर ही पड़ी, मैं इधर ही रह जाऊंगी खड़ी खड़ी, इसलिए मैं चलती हूँ। आप लोग खाना खाइए, क्योंकि वीडियो तो खाना खाते टाइम ही देख रहे होंगे बनाते बनाते। और मेरे लिए बहुत अच्छा अच्छा कमेंट करिए, लाइक कर दीजिएगा। वीडियो देखने में खो जाते हैं, भूल जाते हैं कि शांति दी की वीडियो को लाइक भी करना है, कर दीजिए। मिलते हैं आप सबसे।